अस्सलाम वालेकुम and welcome back to Nims Tutorials. आज की वीडियो मेरी उन लोगों के लिए जिन्होंने रंग सिर्फ साफ़ नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा गोरा करना है, और वो भी अर्जेंट बेस पर, ठीक है। और सिर्फ रंग गोरा ही नहीं करना, जिनके फेस पे 10-20 साल पुरानी छाइयाँ भी है तो उनके लिए वीडियो है, कंप्लीट वॉच कीजिएगा। अगर आज आपने ये वीडियो स्किप कर दी तो बस आप सारी ज़िंदगी ना गोरे हो पाएंगे और ना ही आपके चेहरे से छाइयाँ कभी जाएंगी। मज़ीद इस क्रीम के बारे में डिटेल्स देने से पहले मैं आप लोगों को तरीका इस्तेमाल बताऊंगी। उन लोगों के लिए ये वीडियो मैंने बनाई है जिन लोगों को पार्सल रिसीव हो गए हैं, जिन जिनको अपनी प्रोडक्ट्स रिसीव हो गई है तो वो तरीका जान ले। आप अगर इस तरीके से यूज़ करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको रिज़ल्ट मिलेगा। अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इसको यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह आपको सौ फ़ीसद रिज़ल्ट मिलेगा, मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ठीक है। सबसे पहले वो लोग जिन्होंने सिर्फ फ्रेकल ट्यूब जो है ये छाइयों के लिए ऑर्डर की है तो वो लोग किस तरह से इस्तेमाल करेंगे, सबसे पहले हम वो देखेंगे। फ्रेकल ट्यूब आप टू टाइम यूज़ करेंगे, एक मॉर्निंग में और एक इवनिंग में, यानी रात को आप यूज़ कर सकते हैं और एक सुबह के टाइम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सुबह के टाइम आप तब यूज़ करेंगे जब आप धूप में काम ना कर रहे हो, आपके सन रेज़ आपके फेस पर ना पड़ रही हो, तब आप दिन में यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप दिन को फिर मत यूज़ करें अगर आपको दिन में धूप में काम होता है, ठीक है। आपने इतना सा मटर दाने के बराबर क्रीम लेनी है, आप याद रखें क्वांटिटी इसकी देख सकते हैं, इतनी मटर दाने से बराबर, इससे ज़्यादा आपने नहीं लेनी। लालच नहीं करना आपने कि भाई ज़्यादा लेंगे, ज़्यादा थोपेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मटर दाने के बराबर आपके पूरे फेस पे जितनी छाई है ना उसके लिए इनफ होता है और आप इस तरीके से इसको अप्लाई कर देंगी, ठीक है। आपकी क्रीम जो है ना ये अप्लाई हो गई। आपने मॉर्निंग में भी ऐसे अप्लाई करनी है, इवनिंग में भी। जिनकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है, ठीक है, तो वो एक टाइम अप्लाई कर लिया करें, रात के टाइम अप्लाई कर लिया करें, जहाँ पे पूरे फेस पे छाइयाँ आप वहाँ पे उसको अप्लाई कर सकते हैं। जिनकी बहुत लाइट सी छाइयाँ, फर्स्ट ट्यूब से उनकी छाइयाँ जो है ना इंशाल्लाह रिमूव हो जाएगी। और जिनकी बीस तीस साल पुरानी छाइयाँ वो तब तक यूज़ करेंगे जब तक उनकी कम्प्लीटली छाइयाँ ख़त्म नहीं हो जाएगी। आप ये क्वान्टिटी देख सकते हैं, इतनी ही आपकी काफ़ी होगी। जो लोग चाहते हैं कि ना सिर्फ छाइयाँ ख़त्म हो बल्कि पूरा फेस भी हमारा गोरा हो, ठीक है, हम लोग उन लोगों को रिकमेंड करते हैं जिन लोगों के सिर्फ पूरे फेस पे छाइयाँ फैली हुई हो, तो हम रिकमेंड करते हैं कि आप हमारी वाइटनिंग क्रीम के साथ जो है ना इसको अप्लाई करें। ये दोनों क्रीम का कॉम्बिनेशन आपको ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट देगा। क्रीम को अप्लाई करने का तरीका है ये है कि दोनों अगर आपने साथ में ऑर्डर की हुई है तो आपने थोड़ी सी मटर दाने के बराबर जो मैंने फ़र्स्ट मेथड बताया उस तरह से अप्लाई करने के बाद आपने उसके बाद 20 मिनट बाद या आधे घंटे बाद ये वाइटनिंग क्रीम आपने इस तरीके से लेप करके लगानी है, मलना या रगड़ना नहीं है। इस तरह से नज़र आनी चाहिए आपके फेस पे, इस तरह से आप लगा सकती हैं।
ये हो गया हमारा फर्स्ट मेथड। अगर जिनके चेहरे पे छाइयाँ नहीं है और सिर्फ वाइटनिंग क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो वो ऐसे ही वाइटनिंग क्रीम लेप करके जस्ट अप्लाई करेंगे। बहुत ही ज़रूरी बात याद रखिए कि जो ट्यूब है उसको जार के अंदर मिक्स कभी भी नहीं करना, ठीक है। अगर आप मिक्स करके लगाना चाह रही हैं तो सेकंड मेथड ये है कि आप थोड़ी सी क्रीम जो है वाइटनिंग नाइट क्रीम हाथ में लेंगी और उसके अंदर आपने मटर दाने के बराबर जो फ्रैकल ट्यूब है, छाइयों वाली ट्यूब, मटर दाने के बराबर बहुत है, आपने उसको मिक्स करके हाथ में अच्छे तरीके से मिक्स करके पूरे फेस पे आपने जो है उसको अप्लाई कर देना है। मिक्सिंग हाथ में बहुत अच्छे से हो जानी चाहिए और उसको आप पूरे फेस पे लेप कर देंगे। अगर आप फ्रेकल ट्यूब लगा रहे हैं, क्योंकि आपके फेस पे पहले से बहुत ज़्यादा छाइयाँ फैली हुई हैं, तो ये तरीका आपके लिए ज़्यादा बेस्ट है कि आप एक इस तरीके से लगा के मिक्स करके पूरे फेस पे लगा लें और एक टाइम आप जो है ना जस्ट फ्रेकल ट्यूब अप्लाई कर लें और उसके बाद नाइट क्रीम अगर आप लगाना चाहते हैं तो आधे घंटे बाद नाइट क्रीम अप्लाई कर लें। इस तरीके से आप क्रीम यूज़ करेंगे ना तो हंड्रेड परसेंट नहीं, फाइव हंड्रेड परसेंट जो है ना आपको रिज़ल्ट मिलेंगे, ये मैं गारंटी के साथ आपको कह सकती हूँ। और आप लोग मुझे सारी ज़िंदगी दुआएं देते रहेंगे, इंशाल्लाह आपको बहुत बेस्ट रिज़ल्ट मिलने वाले हैं। हमारा फीडबैक बहुत ही ज़बरदस्त है। और जब आपकी छाइयाँ रिमूव हो जाएं तो उसके बाद आपने क्या करना है, आप सिर्फ हमारी वाइटनिंग क्रीम जो है ना वो आप यूज़ करते रहें। जस्ट वीक में टू टाइम्स या थ्री डेज़ बाद, फोर डेज़ बाद एक दफ़ा ज़रूर यूज़ करें, ताकि आपकी स्किन जो है ना वो क्लियर रहे, आपके फेस पे कोई भी जो है ना ग्लो ख़त्म ना हो आपके चेहरे का, आपके चेहरे की खूबसूरती मेंटेन रहे। और ये दोनों प्रोडक्ट्स ऑर्डर करने के लिए हमने स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, कमेंट सेक्शन में भी हमारा व्हाट्सएप नंबर पिन है, आप उस पर मैसेज करके हमें जो है ना ऑर्डर कर सकते हैं। प्लीज़ कॉल मत कीजिएगा नंबर पर, कॉल हम नहीं पिक करते। आपने जस्ट व्हाट्सएप पे वॉइस चैट में अपना मैसेज जो है ना रिकॉर्ड कराना है और आपको आपका पार्सल घर तक मिल जाएगा और इंशाल्लाह गारंटी के साथ आपको इसके रिज़ल्ट मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।